এই যে রাম জন্মভূমির মূর্তি রাখা হইব, রামের মূর্তি রাখা হইব, ওই দিন তারা পুরো পৃথিবী থেকে লাখ লাখ মানুষ আর ভারতবর্ষ থেকে তো টাকাইতেছে।
रामलला की Ayodhya में किसने दिया गलत बयान? क्या Ayodhya में सुरक्षित नहीं है आने वाले मेहमान? कौन नहीं चाहता ram mandir का हो उद्घाटन? क्या 22 जनवरी को घरों में ही कैद रहेंगे मुसलमान? Ayodhya में ram mandir के उद्घाटन की जोरों शोरों से तैयारियां चल रही हैं। जनवरी को Ayodhya में ram mandir का भव्य उद्घाटन किया जाएगा। इस मौके पर दूर दूर से श्रद्धालु Ayodhya आने की भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन 22 जनवरी को Ayodhya में आने की इजाजत किसी को भी नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि Ayodhya कई लोगों के निशाने पर है। जी हाँ दोस्तों, Ayodhya में होने वाले 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठान को खराब करने की रची जा रही है साजिश। इसी के चलते Ayodhya में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए जाएंगे। लेकिन कौन कर रहा है Ayodhya में दंगे करने की साजिश, बताएंगे आज के इस वीडियो में। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे हिंदू हैं तो सब्सक्राइब करें fact mantra चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। Ayodhya में सदियों बाद चमक देखने को मिल रही है। एक बार फिर से Ayodhya खिलखिलाकर मुस्कुरा रही है। दोस्तों, 22 जनवरी को Ayodhya में भगवान श्री राम के भव्य मंदिर का प्रधानमंत्री मोदी जी भव्य उद्घाटन करने जा रहे हैं। इस उद्घाटन में देश के बड़े-बड़े वीआईपीज को न्योता भेजा जा रहा है। इनमें अक्षय कुमार, विराट कोहली, एम एस धोनी, सचिन तेंदुलकर, अंबानी और टाटा जैसे लोग भी शामिल हैं। इस उद्घाटन में योगी जी ने देश की बड़ी-बड़ी हस्तियों के लिए सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए हैं। Ayodhya की सुरक्षा के लिए चारों तरफ पुलिस को तैनात किया गया है। सीआईएसएफ के जवान भी Ayodhya की निगरानी के लिए चारों तरफ तैनात किए गए हैं। इतना ही नहीं, Ayodhya में सुरक्षा और तकनीक के रूप में इसे मजबूत किया गया है और ड्रोन से भी Ayodhya के चप्पे-चप्पे पर नजर रखी जा रही है। Ayodhya में ram mandir के भव्य उद्घाटन की तैयारी हो रही है ताकि ये पल ऐतिहासिक बन सके। Ayodhya में होने जा रहे श्री ram mandir के भव्य उद्घाटन को न सिर्फ भारत में बल्कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा कवरेज मिलने वाली है। आपको बता दें कि 22 जनवरी के दिन Ayodhya के साथ साथ पूरे देश और पूरी दुनिया में ram mandir के उद्घाटन का जश्न मनाया जाएगा। दोस्तों, Ayodhya को लेकर आए दिन कुछ कट्टरपंथी ऐसे बयान देते रहते हैं जिससे जनता में गलतफहमी और आक्रोश पैदा होता है। हिंदू धर्म किसी भी मजहब या धर्म का मजाक बनाने में विश्वास नहीं रखता, लेकिन ऐसे कई लोग हैं जो हिंदू धर्म का खूब मजाक बनाते हैं। Ayodhya में प्राण प्रतिष्ठान से पहले भी ऐसा ही कुछ करने की लगातार कोशिश की जा रही है। दोस्तों, Ayodhya में बने ram mandir में न सिर्फ हिंदू खुश हैं बल्कि कई मुसलमान भी भव्य ram mandir के बनने से खुश नजर आ रहे हैं। इनमें सबसे पहला नाम शबनम शेख का आता है। शबनम शेख जो मुंबई में रहती हैं और मुस्लिम परिवार में पली बड़ी हैं। शबनम शेख बचपन से ही रामायण और महाभारत देखती आई हैं और महाभारत और रामायण में खासी रुचि भी रखती हैं। शबनम शेख खुद मानती हैं कि वो सनातनी मुस्लिम हैं और राम भक्त भी हैं। शबनम का कहना है कि राम भक्त होने के लिए हिंदू होना जरूरी नहीं है। दोस्तों, शबनम शेख ने Ayodhya में बने ram mandir के भव्य दर्शन के लिए मुंबई से Ayodhya तक की पैदल यात्रा शुरू की थी। अब वह Ayodhya के बेहद ही करीब आ चुकी हैं। शबनम शेख जैसे ही देश के कई मुसलमान Ayodhya में बने ram mandir के भव्य उद्घाटन में जश्न मना रहे हैं। लेकिन कुछ कट्टरपंथियों और नफरत फैलाने वालों को ये बातें कहाँ हजम होने वाली थीं। यही वजह है कि जब से ram mandir के उद्घाटन की बात सामने आई है, तब से कुछ लोग ram mandir को मुद्दा बनाकर ayodhya में बाबरी मस्जिद के टूटने का गम मनाते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं न सिर्फ ram mandir के उद्घाटन से नाखुश हैं, बल्कि वह बाकी मुस्लिमों को भी वक्त वक्त पर भड़काने का काम कर रहे हैं। दोस्तों, ayodhya नगरी में अभी ही से प्राण प्रतिष्ठा से जुड़े कई कार्यक्रम का आयोजन किया जाता रहा है। ऐसे ही एक कार्यक्रम में रामानंद सागर की जागरण रामायण टीम में भगवान श्री राम, सीता और लक्ष्मण जी का किरदार करने वाले अभिनेता शामिल हुए, जिनका भव्य स्वागत किया गया और उन्हें वही सम्मान दिया गया जो भगवान श्री राम, माता सीता और लक्ष्मण को दिया जाता है। दोस्तों, ayodhya में लोग उत्सव मना रहे हैं। 22 जनवरी को भी ayodhya के साथ साथ पूरे देश में एक बार फिर से दिवाली मनाने की तैयारियां की जा रही हैं। लेकिन कुछ लोग अब भी अपने फायदे के लिए जनता को भड़काने का काम कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि एक तरफ तो ayodhya में प्राण प्रतिष्ठान की तैयारी चल रही है और 22 जनवरी को ऐतिहासिक बनाने की भी तैयारी की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग नफरत फैलाने और ayodhya में बने ram mandir के भव्य उद्घाटन को दंगों का दिन कह रहे हैं और मुसलमानों में नफरत और डर पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि All India United Democratic Front के बदरुद्दीन अजमल ने कहा है कि 22 जनवरी के दिन मुसलमानों को हिंदू अपना निशाना बनाएंगे, इसलिए 22 जनवरी के दिन मुस्लिमों को अपने घरों में ही रहना चाहिए। 22 जनवरी का दिन मुसलमानों के लिए खतरा है और इस दिन सभी को अपने अपने घरों में छिपकर रहने की जरूरत है। जरा आप भी सुनिए क्या कहना है बदरुद्दीन अजमल का।
বিশ তারিখ থেকে নিয়ে চব্বিশ পঁচিশ তারিখ পর্যন্ত কেউ যে ট্রেনে সফর করে, বিজেপি আমাদের সবচেয়ে বড় শত্রু, এটা আমাদের মুসলিম পার্সন।
बदरुद्दीन के इस बयान के बाद सियासी गलियारों में भूचाल आ गया है। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह चौहान ने बदरुद्दीन के इस बेतुके बयान पर कहा है कि ayodhya में बने ram mandir का उद्देश्य केवल हिंदुओं को उनकी आस्था से जोड़ना है कि किसी धर्म विशेष लोगों को टारगेट करना नहीं। गिरिराज सिंह ये भी कह रहे हैं कि बीजेपी सबका साथ सबका विकास पर जोर देती है, इसलिए बीजेपी के लिए हिंदू या मुस्लिम दोनों में कोई फर्क नहीं है। आप भी सुनिए बदरुद्दीन के बेतुके बयान का क्या जवाब दिया केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह चौहान ने।
बदरुद्दीन अजमल को भले नफरत हो बीजेपी से, बीजेपी मुसलमान से नफरत नहीं करती।
दोस्तों, ये कोई पहली बार नहीं है जब किसी ने ayodhya में बने ram mandir को लेकर कोई विवादित बयान दिया हो, बल्कि आपको बता दें कि जब से ram mandir के उद्घाटन की खबरें सामने आई है तभी से विपक्षी दल के नेता और कुछ कट्टरपंथी भड़काऊ बयानबाजी कर रहे हैं और कभी कोई बाबरी मस्जिद को याद करके रोता है तो कोई ayodhya में बने ram mandir के उद्घाटन पर ही सवाल उठा देता है। बदरुद्दीन अजमल के अलावा कांग्रेस के भी कई नेता ayodhya ram mandir के उद्घाटन को लेकर विवादित बयान देते आ रहे हैं। आपको बता दें कि कांग्रेस के बीके हरिप्रसाद ने यहां तक कि इल्जाम लगा दिया कि ayodhya में ram mandir के उद्घाटन का फायदा बीजेपी उठाना चाहती है। बीके हरि का कहना है कि ayodhya में ram mandir का उद्घाटन बीजेपी के लिए महज एक चुनावी दांव है। आप भी सुनिए क्या कहा बीके हरिप्रसाद ने।
The history of the Bharatiya Janata Party, uh, regarding, uh, Godhra or Pulwama or Kandhamal, and there were a lot of disturbances, lot of lives and property were lost. So it is the habit, uh, it's habitual offenders, Bharatiya Janata Party, they can do anything.
बीके हरिप्रसाद का कहना है कि बीजेपी Ayodhya में बने ram mandir के उद्घाटन के दौरान पुलवामा जैसे अटैक या फिर से देश में मजहबी दंगे भी करा सकती है। कांग्रेस नेता बीके हरिप्रसाद के जवाब में कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने कहा कि बीके हरि के खिलाफ वह कार्रवाई करेंगे और उनसे अदालत में सवाल जवाब करेंगे। आप भी सुनिए बसवराज बोम्मई का यह बयान।
Is not only, uh, the political party which is against the interest of the people, but Congress is also a party against the interest of the nation also. So, uh, they are, they always think negative of things. Ram Mandir is used politically. It is not, it is daily their statement, it is ma-, making it political.
बसवराज बोम्मई ने कांग्रेस पर खुलकर निशाना साधा और कहा कि कांग्रेस देश को बांटने का काम करती है और हिंदू मुस्लिम एक खाई पैदा करके अपना फायदा करती है। दोस्तों, ram mandir के उद्घाटन पर कई लोगों ने उंगली उठाई है और कई लोग उद्घाटन को बीजेपी का चुनावी दांव कह रहे हैं, तो कुछ लोग तो बाबरी मस्जिद का गम अभी तक मना रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ऐसे लोगों को देश में दंगे करवाने के लिए जिम्मेदार बता रही है। देश में चुनाव आने वाले हैं, ऐसे में हर पार्टी अपनी राजनीति चमकाने की कोशिश तो करेगी ही, लेकिन ram mandir के नाम पर हिंदू और मुसलमानों को बांटने वाला ये बयान याद रखना चाहिए कि Ayodhya में ram mandir के उद्घाटन से सिर्फ हिंदू ही नहीं बल्कि मुस्लिमों को भी काफी ज्यादा खुशी हो रही है और शबनम शेख उनमें से एक हैं। दोस्तों, ram mandir के भव्य उद्घाटन का जश्न आप कैसे मनाने वाले हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। इसी तरह वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को अभी अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Bye bye.
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।